दोस्तों, आज हमने एक ऐसी पुस्तक के बारे में बात करेंगे, जो हमारे जीवन में छुपे रहस्य का परदाफाश करेगी। यह पूर्ण रूप से हमें यह बताएगी कि हमारे अंदर किसी भी काम को करने के लिए कितनी क्षमता है, हम उसे काम को करने के लायक है या नहीं। कि कैसे छिपी हुई आदतें, जीवन को एक नया आकार देती है। प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक, यह पुस्तक हमें सभी प्रकार के छिपे हुए रहस्य के बारे में बड़े ही सरल तरीके से बताती है। यह पुस्तक किसी भी व्यक्ति को समझना और उसे व्यक्ति पर अपना प्रभाव डालने की कला में हमको महारत हासिल कर देगी। और इन सब चीजों को सीखने के लिए यह पुस्तक एक बड़ा ही अच्छा विकल्प है। हमें सफलता के मार्ग पर ले जाएगी। हमारे अंदर की शक्ति का पूर्ण रूप से प्रयोग करें और सफलता की दिशा में निरंतर रूप से आगे बढ़ें। हमारे जीवन को बदलने की इस पेशकश में हमारा साथ दें और अपने जीवन को भली भांती बदलें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। मैं आपसे यही उम्मीद करूँगा कि आप पुस्तक को बड़े ही ध्यान से सुनेंगे। और पुस्तक में बताई गई बातों को अपने जीवन में जरूर प्रयोग करेंगे और सफलता को प्राप्त करेंगे। आज हम बात करेंगे पुस्तक में बताई गई कुछ महत्वपूर्ण बातों के बारे में के लेखक ने अपने जीवन में एक बड़ा ही उचा मुकाम हासिल किया, बलकि केवल लेखक ने ही नहीं, इस पुस्तक को पढ़ने वाले सभी व्यक्तियों ने अपने जीवन में सफलत के रोड मैप पर चलना शुरू कर दिया है, तो चलिए दोस्तों, पुस्तक की शुरुआत करते हैं, पुस्तक की पहली बिंदु में लेखक हमें आत्म जागरूकता के बारे में बताते हैं, आता जागरूकता के माध्यम से लेखक हमें बताना चाहते हैं कि कि किसी दूसरे व्यक्ति को देखने की बजाए, हमें सबसे पहले खुद पर ध्यान देना चाहिए कि हम जागरुक हैं या नहीं। जागरुकता में हमारा विश्वास, कमजोरी, शक्तियां आदि के बारे में बात हो रही है। हमें सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि हम किस मूल के प्राणी है, हमारा मकसद क्या है जिन्दगी में, आने का और हम किस चीज को पाना चाहते हैं जिन्दगी में, या हम किसी भ्रम में तो नहीं जी रहे। जब भी हम खुद आत्म जागरूक होते हैं, तो हमें जीवन में किसी भी परिस्थिती में फैसले लेने की समझ होती है, कि हमें किस समय किस जगह पर क्या फैसला लेना है, अगर वह हमारे पक्ष में गया, तो हमारा क्या होगा, या वह हमारे विपक्ष किया, तो हमारा क्या हो या हम उसे कार्य में, निराशा, देखने को मिलेगी आत्म जागरूपता। इस बात पर भी निर्भर करती है कि आपके दूसरे व्यक्तियों के साथ संबंध कैसे हैं। आप उनके साथ किस तरह से पेश आते हैं, या फिर आपके अंदर किसी भी प्रकार का कोई अहंकार तो नहीं है, या आप जीवन में किसी भी प्रकार का ठोस कदम उठा सकते हैं। बिना किसी शर्म के आपको कोई घबराहट तो नहीं होती। किसी भी कार्य को करने में जब भी हमारे उपर कोई मुसीबत आ जाए, तो उसे समय हम बिना कोई अहंकार या शर्म के किसी भी व्यक्ति से मदद मांग सकती हैं या किसी दूसरे व्यक्ति की मदद कर सकते हैं। आत्म जागरूपता से हम, हमारे जीवन में बड़े ही अच्छे तरीके से जीवन के फैसला ले सकते हैं। किसी हमारे आसपास के लोगों के साथ संबंध भी अच्छे होने की संभावना है। और हमें बिजनेस में भी पूर्ण रूप से सफलता मिलने की संभावना और भी ज्यादा बढ़ती जाएगी। दिन प्रति दिन अंत में बिंदु को समाप्त करते हुए लेखक में बताते हैं कि आत्म जागरूपता एक रोड में की तरह कार्य करती है हमारे जीवन में। क्योंकि यह हमारे जीवन के अवतार चड़ा को एक सही तरीके से मार्ग दर्शन प्राप्त करती है यह हमारे आंतरिक मन को एक शान्ति प्रदान करेगी। इसकी मदद से हम खुद को और बेहतर तरीके से पहचान सकेंगे। आज तुम जागरूकता नहीं। मुझे आपका जीवन जीने का ढंग बदल जाएगा। आपके रिष्टे दिन अच्छे होते जाएंगे। और आप अपने जीवन में परिवर्तन लाने की राह पर चल पड़ेंगे। पुस्तक की दूसरी बिंदू सहानुभूती में लेखक हमें बताते हैं। हुए कहते हैं कि सहानुभूती का मतलब यह नहीं है कि हम किसी भी व्यक्ति को शांत बना दे रहे हैं। उसके दुख के समय में बलकि सानुमती का असली अर्थ यह है कि हम उसे व्यक्ति के भावना उसकी भावनाओं को अपने भावनाओं के साथ जोड़ भी पा रहे हैं या नहीं इसमें। यह नहीं कि उसे व्यक्ति को सिर्फ सांत्वना ही दें। जब भी कोई व्यक्ति हमें अपने जीवन की कहानी के बारे में बता रहा है तो हमें उसे व्यक्ति की कहानी को बड़ी ही ध्यान से सुनना चाहिए। इससे उसे व्यक्ति को यह जरासा भी ना लगे कि हम उसकी कहानी क को सुनने के लिए तैयार नहीं है। लेखक हमें बताते हैं कि सहानुभूती भी दो प्रकार की होती है। पहले है संजानात्मक सहानुभूती और दूसरी सहानुभूती है भावनात्मक सहानुभूती। लेखक हमें पहले सहानुभूती के बारे में बताते हुए कहते हैं कि हमें किसी व्यक्ति के विचारों दृष्टिकोन को अच्छी तरह से समझना शामिल है। इसमें हमें उसे व्यक्ति के विचारों को अच्छी तरह से सुनना चाहिए और समय समय पर महत्वपूर्ण प्रश्न पूछ कर उनका हौसला बढ़ाना चाहिए। उदाहरण के तौर पर लेखक हमें बताते हैं कि मान लीजिये। जब भी आये हमारा कोई दोस्त, मुसीबत में हो तो हमें उसको मुसीबत से निकलने के लिए हमें हर प्रयास करना चाहिए ताकि मुसीबत से दूर हो जाए और उसका जीवन खुशहाल हो जाए। भावनात्मक स्वानुभूती में लेखक हमें बताते हैं कि कैसे हमें उसे व्यक्ति की भावनाओं को समझ कर उसकी भलाई करने के बारे में सोच विचार करना चाहिए। इसमें हमें उसे व्यक्ति की भावनाओं को समझने के लिए उसके शरीर के हाव भाव, उसके बोलने के धंग से पता लगा लेना चाहिए। उदाहरण के तौर पर मान लीजिये कि हमारा कोई दोस्त डिप्रेशन से गुजर रहा है तो हमें हर्व प्रयास करना चाहिए जिससे उसका डिप्रेशन दूर हो जाए और हमारे दोस्त को यह महसूस होना चाहिए कि हम उसके साथ खड़े हैं, चाहे उसके उपर कोई भी बड प्रया की भावना का प्रयोग करके हम दुनिया के उच्च स्तरीय लोगों की सूची में शामिल हो जाएंगे पुस्तक की तीसरी बिंदु है भावनाओं पर नियंत्रण करना भावनाओं पर नियंत्रण करने का सही मायने में यह अर्थ है कि हमारी भावनाओं का करना है मान लीजिए हमारे उपर कभी भी किसी भी प्रकार की कोई स्थिती आ जाए तो क्या हम उसे स्थिती को काबू कर पाएंगे या नहीं शीशे के सामने खड़े होकर अपने आप से सवाल कीजिए कि आप जो भी कुछ कर रहे हैं वह क्यों कर रहे हैं इससे आपको अपनी भावनाओं को समझने में थोड़ी मदद मिलेगी ऐसी कौन सी चीज है या भावनाएं हैं जो हमें ज्यादा गुस्सा दिल रही है मान लीजिए किसी व्यक्ति की याद काम में सफलता न मिलाना मान लीजिए आप कहीं पर घूमने जा रहे हैं तो कोई आपका दोस्त आप से सवाल जवाब करेगा कि आप वहाँ पर घूमने क्यों जा रहे हो कब जा रहे हो किसके साथ जा रहे हो या फालतू के सवाल जवाब करेगा तो फिर आप इन प्रशनों को सुनकर आपके अंदर एक गुस्सा उपर आएगा और आप उसे व्यक्ति पर फिर गुस्सा करेंगे और इसके विपरीत मान लीजिए जब भी आप कोई कठिन कार्य कर रहे हो तो आपको उसमें चिंता होगी कि आप उसे कार्य में सफल होंगे या आपको निराशा हाथ लगेगी जब भी हम अपनी भावनाओं को समझने लग जाएंगे तो हम प्रतिक्रिया देने से पहले समय जरूर लेंगे सोचने के लिए कि उसे काम को करें या नहीं या उसे व्यक्ति को जवाब दे या नहीं हमने कोई भी प्रतिक्रिया देने से पहले हमारे दिमाग को शांत करना चाहिए बिलकुल शांत और दिमाग को शांत करने के लिए हम गहरी सांस ले सकते हैं दस तक गिनती भी गिन सकते हैं और इधर उधर पल भी सकते हैं यह सब करके हमारे दिमाग को भी थोड़ी राहत मिलेगी और हम फिर सोच समझकर ही फैसला ले सकते हैं क्योंकि कल को ऐसा ना हो, कि आपका फैसला लेने के बाद आपको पचताना पड़े अपनी भावनाओं को अच्छे और रचनात्मक तरीके से पेश करना ही हमारे भाव को उच्च स्तर का बना देता है अपनी भावनाओं को अपने दिमाग में दबे रहने की बजाए उसको यह सोचना चाहिए कि किसी भी व्यक्ति के सामने कैसे प्रस्तुत करें इस बिंदु में लेखक हमें बताते हैं कि हम किस प्रकार अपने भावनाओं पर काबू पा सकते हैं और अपने जीवन को अपनी नियंत्रण में कर सकते हैं और अपने जीवन को बदल सकते हैं। हमारे जीवन को नियंत्रण में करकर हम जीवन में बड़ी से बड़ी मुसीबत को भी आसानी से जहल सकते हैं और उसमें सफलता प्राप्त कर सकते हैं। साथी जीवन में बहतर निर्णय लेने से हमारा जीवन भी बहतर हो जाएगा और हमारे संबंध भी दिन में दिन बहतर होते। जाएंगे पुस्तक की चौथी बिंदू है सोशल इंटेलिजेंस। इस बिंदू में लेखक हमें बताते हैं कि हम कैसे लोगों से बातचीत कर सकते हैं और कैसे हमारी बातचीत से हम लोगों को प्रभावित कर सकते हैं। या कोई पब्लिक समुदाय ग्रुप हो, या अन्य कोई भी प्रकार का ग्रुप हो. लेखक बताते हैं कि इन समुदायों में हर किसी व्यक्ति के पास एक समान शक्ती नहीं होती. कोई एक खास व्यक्ति होगा जिसके पास सबसे ज्यादा अधिकार और सबसे ज्यादा शक्ति होगी फैसलों को मानना या ठुकराना सब कुछ उसके ही हात में होगा एक जिम्मिदार व्यक्ति होने के नाते हमें उसे व्यक्ति पर ध्यान देना चाहिए कि वह हर एक व्यक्ति की कोई सामान देता है या नहीं या किसी में भेदभाव तो नहीं कर रहा या समुदाय में लोगों के बीच रिष्टों में खटास पैदा कर रहा है या समुदाय के लोगों के बीच संस्था गौर की बेहतर बना रहा है लेखक. हमें बताते हैं कि कई बार कुछ व्यक्ति इस हद तक गिर जाते हैं कि वह अपने फायदे के लिए कुछ भी करने को तयार हो जाते हैं चाहे उनके फायदे से किसी भी व्यक्ति का नुकसान हो रहा हो वह बिना इस बात की परवाह की कोई भी कदम उठाने के लिए तयार है प्थर से दे सकते हैं या नहीं लेखक में बताते हैं कि हमारे समझ का पूर्ण रूप से प्रयोग करके हम किस प्रकार लाब कमा सकते हैं लाब कमाने का मतलब यह नहीं है कि हम किसको गाली गलौज करेंगे या किसी के साथ छेड़ छाड़ करने लग जाएंगे या उसके साथ बुरा व्यवहार करने की कोशिश भी करेंगे यह बिलकुल इसका मतलब नहीं है बलकि हमें दूसरे व्यक्तियों की ज्यादा से ज्यादा बढ़ चड़ कर मदद करनी चाहिए और उनको अच्छी सी अच्छी राय देनी चाहिए जिससे वह जीवन में सफलता के मार्ग पर नि हमारे अच्छे विचार दूसरे व्यक्ति के साथ शेयर करनी चाहिए और उसे दूसरे व्यक्ति के विचारों को भी सुनना चाहिए और उनके विचारों को भी अपने ऊपर एक बार जरूर प्रयोग करके देखना चाहिए क्या पता वह आपके जीवन को बदलने में कारगर साबित हो, सोशल इंटेलिजेंस का वास्तव में यह अर्थ है कि हम किस प्रकार अपनी सोच समझ का प्रयोग करके अपने कारियों को बल्लीभाती कर सकते हैं, बिना किसी के साथ बुरा व्यभार किया और अपने रिष्टों को कैसे बहतर बना सकते हैं, इसे हमें लडाई जग यह आपने अभी तक सोचा ही नहीं, जिन्दगी में करना क्या है, सब कुछ किस्मत के भरोसे सोच कर बैठे हैं, कि किस्मत में होगा तो खुद चल कर आएगा मेरे पास, तो दोस्तों यह बात है सिर्फ कहानियां और नाटकों में अच्छी लगती है, वास्तविक्ता में इ क्या कुछ करना चाहते हैं, तो आप फिर अगले पड़ाव में, पहुंचकर आप यह सोचें कि आपकी जिन्दगी में क्या-क्या बढ़ाएं आ रही है, जो आपको सफलता के मार्ग पर जाने से रोक रही है, आपको सफल होने से रोक रही है, या आपके लक्ष को प्राप् परिजना बनानी पड़ेगी कि आप अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए किस प्रकार कार्य करेंगे, जिसके कारण आपको जल्द से जल्द सफलता मिलेगी. मान लीजिए आप किस टाइम उठाएंगे? किस टाइम कार्य करने में? लगेंगे? किस टाइम सोएंगे? किस टाइम क्या करेंगे? किस टाइम आफिस में जाएंगे? अपने परिवार को कब समय देंगे? अपने दोस्तों को कुछ समय देंगे? यह सब कुछ सबसे पहले एक य यक्ति कब, किसके कहां पर काम आ जाए, इसलिए किसी को अंडरस्टीमेट मत करिये, सभी का खुले दिल से स्वागत करिये, यह बात बिलकुल भी पक्की नहीं है कि आपने अपने लक्ष को निर्धारित कर लिया, उसके बाद आपने अपनी योजनाएं भी बना ली, फिर आपके जीवन मैंने एक प्रकार की मुसीबतें आएंगी, और आपको फिर सोचा है कि आप उन मुसीबत का सामना कैसे करेंगे और उनका हाल कैसे निकालेंगे, और उन मुसीबत का हाल निकाल कर यह आप आगे बढ़ सकेंगे, और अपने लक्ष के पास धीरे धीरे एक-एक कदम चल कर एक न एक दिन जरूर पहुँचेंगे, आप अपने लक्ष पर ध्यान देते हुए यह भी सोचें कि आपके आस-पास वाले लोग क्या सोच रहे हैं आपके बारे में और साथ ही अब भी देखें, आपका लक्ष और उनका लक्ष एक ही तो नहीं मान लीजिए, आ आपको तो आपके लिए एक बड़ा ही सुनहरा मौका है, आपके लक्ष को बड़े ही आसानी से प्राप्त करने के लिए, क्योंकि दो व्यक्तियों का एक लक्ष यानि की दो दिमाग को का प्रयोग होगा, शौटकट से शौटकट रास्ता निकाला जाएगा, किसी भी मुसी दीबत को सॉल्व करने के लिए उसे व्यक्ति की राय दीजिये, और अपने विचार भी उसे व्यक्ति के साथ जरूर शेयर कीजिये, और अपने लक्षन के पास पहुँचे और सफलता प्राप्त करें. Social Intelligence में शांत रहना भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि मान लीजिये, एक समय पर चलने के बाद आपके सामने कठिन मुसिप्ते आ जाएगी, उसमें आपको अपने दिमाग को शांत करना है, और अपनी नियंतरण में लेना है, क्योंकि जब आपका दिमाग शांत होगा, तो आप बड़े ही अच्छे तरीके से उसे मुसीबत को सॉल्व करने के तरीके निकाल सकते हैं, और अगर आपका दिमाग शांत नहीं होगा, तो पता नहीं किस प्रकार के अजीबो गरीब सॉल्यूशन आएंगे आपके दिमाग में, और इस बात की भी कोई गारंटी नही है कि आप मुसीबत को को सॉल्व कर लेंगे, यह द्रिश्टिकोन आपको कठिन मुसीबत से लड़ने और सफलता के मार्क पर चलने में मदद करता है, पुस्तक का अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण बिंदू है ऑथेंटिसिटी, यानि की प्रमानिक्ता, इस बिंदू में ल और लोगों को दिखाने के लिए एक अलग ही दुनिया में जी रहे हैं, जो कि वास्तव में हम है ही नहीं, जब हम वास्तविकता से जीवन जेंगे, यानि की जो हम हैं, वही दूसरों के सामने पेश करेंगे, बिना कोई बनावट और दिखावटी के, तो लोगों को हमसे व और भी बहतर होते जाएंगे, दिन बदिन मान लीजिए, जब भी आप सचे होते हैं और किसी अंजान व्यक्ती के साथ बात कर रहे हैं, तो आप उन व्यक्तियों को भी अपनी और आकर्शित करेंगे, जो आपको पहले से ही जानते ना हो, और आपकी सच्चाई को देख कर आपकी ओर आकर्शित हो रहे हैं, और आपके साथ मित्रता करने में भी संकोच नहीं हो रहा, उनको जितने ज्यादा हम सच्चे और अच्छे रहेंगे, उतना ही हमारा दिमाग शांत रहेगा, और हमारे दिमाग में हर रोज अच्छे से अच्छे आइडिया आएंगे. जीवन को सफल बनाने के, लेखक ग्रीन हमें बता रहे हैं, कि अगर हमें जिन्दगी में कुछ पाने की इच्छा है, तो उसे चीज को पाने के लिए हमें कभी भी किसी भी व्यक्ति के साथ छल कपट नहीं करना चाहिए, बलकि हमें सच्ची और अच्छे तरीके से उसे ची प्रमाग के अनुसार ही फैसला लेना चाहिए, जो हमारे लिए अच्छे हैं या बुरे किसी की, दूसरी लोगों की बनावटी दुनिया को देखकर किसी भी प्रकार का फैसला नहीं लेना चाहिए, जब हम खुद से ही हमको ऐसा लगेगा कि हम सच्चे और अच्छे हैं, त कि बनावटी दुनिया के माया जाल में फंस जाए और दिखावा करने में लग जाए, प्रामानिक होने से सम्मान बढ़ता है और आपके आस पास एक सकारात्मक और वास्तविक माहौल को बढ़ावा मिलता है. तो दोस्तों, जैसे ही मैं पुस्तक का आखिरी पन्ना पढ़ा, लेखक ग्रीन द्वारा लिखी गई डी पावर ओफ हुमन नेचर, एक बड़ी ही विश्व प्रसिद्ध पुस्तक है. मैं तो आपसे यह उमीद करूंगा कि एक बार इस पुस्तक को जरूर पढ़ें और कामज में है, कहां पर अपने विचार रखने का, पर नहीं, आपको अपनी जीवन में सच्चा और अच्छा रहना है, बिना कोई बनावटी दुनिया के माया जाल में फंसने के, बजाए कभी भी दिखावा नहीं करना, आप जैसी हो वैसा ही रहना है, किसी भी व्यक्ती का म जैसा कि लेखक ने हमें इस पुस्तक में दिखाया है, लेखक हमें बताते हैं कि हम एक शानतिमा के साथ कितनी भी बड़ी से बड़ी मुसीबत को भी आसानी से चुटकियों में समझा सकते हैं, तो दूश्तों आज की हमारी है बुक समरी, यह पर समाप्त होती है, उमीद है एक नई वीडियो में